नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका सांकला कंस्ट्रक्शन में। दोस्तों आज मैं बताऊंगा छत भरने से पहले आपको किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और ये बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो इस इन बातों का ध्यान ज़रूर रखें। सबसे पहले आप याद रखिए कि कवर ब्लॉक आपको सरे के नीचे देना है, ठीक है। अगर कवर ब्लॉक आपने नहीं दिया है तो आपकी बहुत बड़ी गलती होगी और आपको जो सरिया रहेगा वो ठीक से काम नहीं करेगा और छत के नीचे वो दिखने लगेगा, जंग लगने लगेगी और आपके मकान की लाइफ जल्दी ख़त्म हो जाएगी। इसलिए कवर ब्लॉक लगाना ज़रूरी है क्योंकि उससे सरिया क्या होता है, एक लेवल में रहते हैं, ठीक है। और कवर ब्लॉक ही लगाइए, दूसरे पत्थर और गिट्टी ना लगाए। कवर ब्लॉक एक साइज़ के आते हैं, आधा इंच पौन इंच, तो वही कवर ब्लॉक आपको सरिये के नीचे लगाना है। दूसरी बात का आपको ध्यान रखना है वाटर सीमेंट रेशियो, यानी कि जो छत भर रहे हैं उस समय अपन जो कंक्रीट मिला रहे हैं, ठीक है, मिक्सर मशीन में, तो उस उस टाइम अपन क्या सीमेंट ले रहे हैं और कितनी गिट्टी कितनी रेती ले रहे हैं, इस बात का अपन को ज़रूर ध्यान रखना है। तो आपको एक तगारी सीमेंट, दो तगारी रेती, तीन तगारी गिट्टी का रेशियो लेना है, एक दो तीन का, या हो सके अगर पॉसिबल हो तो आप एक डेढ़ तीन का रेशियो लें जनरली किसी भी मकान बनाने में। अगर आप हाई राइज बिल्डिंग बना रहे हैं, बड़ी बिल्डिंग बना रहे हैं, उसके लिए आपको डिज़ाइन मिक्स यूज़ करना पड़ेगा हाई राइज बिल्डिंग के लिए। तो आपको मेनली वाटर सीमेंट रेशियो का बहुत ज़रूरी ध्यान रखना है। अगला ये ध्यान ये रखना है कि आपको वाइब्रेटर यूज़ करना है छत भरते समय, क्योंकि अगर आपने वाइब्रेटर यूज़ नहीं किया तो कॉम्पैक्शन कंक्रीट नहीं होगा और उसमें एयर रह जाएगी, जिसके कारण आपकी स्ट्रेंथ भी कम आएगी और उसमें क्रैक होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। इसलिए वाइब्रेटर ज़रूर यूज़ करें। और साइट पे कारपेंटर और हेल्पर ज़रूर होना चाहिए छत भरते समय, क्योंकि हो सकता है छत कहीं से झुक रही हो तो उस, उसी टाइम सही कर दे। छत भरने से पहले छत का लेवल और छत भरने के बाद छत का लेवल एक जैसा होना चाहिए, इस बात का आपको ज़रूर ध्यान रखना है। अगली बात यह है कि छत भरते समय जो अपने सरिये हैं उनकी जो स्पेसिंग रहती है वो एक जैसी ही होना चाहिए, इधर उधर नहीं होना चाहिए। इस बात को अपन को ध्यान रखना है, ठीक है। मशीन चलाते वक्त आपका जो सरिये हैं वो इधर उधर हिलना नहीं चाहिए। और कंक्रीट ले जाने के लिए जो कंक्रीट बॉक्स है इसमें ऐसी जो रेलिंग दिख रही है आपको, ये रेलिंग यूज़ करना ज़रूरी है साइट पर, ठीक है। तो इस रेलिंग का अवश्य यूज़ करें। छत भरने से पहले आपको ये इंश्योर कर लेना है कि आपको एक तिरपाल रखनी है, ठीक है। या जैसे कि कोई बारिश का सीज़न है तो आप जल्दी से छत पर ढाँक सको ताकि आपकी छत ख़राब ना हो पानी के कारण। तो इस बात का आपको ज़रूर रखना ध्यान रखना है कि आपको एक तिरपाल लेके रखना है। छत भर, भरते समय जब अपन जब फिनिशिंग करते हैं छत की, उस टाइम आपको सूखी सीमेंट यूज़ नहीं करना है। अगर आपने सूखी सीमेंट यूज़ करी तो छत में श्रिंकेज क्रैक्स डेवलप होने के चांसेस रहते हैं, इसलिए आपको सूखी सीमेंट यूज़ नहीं करना है।
साइड पे कॉम्पैक्शन का ज़रूर ध्यान रखें, वाइब्रेटर ठीक से चला रहे कि नहीं, ठीक है। तो आपको छत भरते समय आपको वहीं पे उपलब्ध होना है और ये जो मैंने आपको सारी जो बातें बताई है इसको ध्यान में रखते हुए आपको Slab casting करनी है। और एक बात और ध्यान रखना है कि जो अपनी रेत है उसमें कोई ज़्यादा मिट्टी की मात्रा नहीं होनी चाहिए, रेत अब बढ़िया क्वालिटी की होनी चाहिए और गिट्टी तो दिख ही जाती है, वो भी 10 से 15 एम एम के बीच होनी चाहिए और सीमेंट तो बेहतर होती ही है, ठीक है। तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।